समाजसेवी एवं आम आदमी पार्टी के नेता नाथुराम चौहान ने sirmour जिला के स्वास्थ्य सेवाओं पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि जिला sirmour के shillai विधानसभा क्षेत्र के कनाड़ी गांव का एक पूरा परिवार टीबी के इलाज के लिए दर दर भटक रहा है। नाथुराम चौहान मुख्यालय nahan में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे।
नाथूराम चौहान ने कहा कि परिवार के दो सदस्य पिछले लंबे समय से टीबी के रोग से पीड़ित हैं, मगर उनके इलाज को लेकर स्वास्थ्य विभाग गंभीर नहीं है, जबकि टीबी रोग को लेकर विभाग बड़े बड़े दावे करता है। उन्होंने कहा कि विभाग का ये कहना बिल्कुल गलत है कि इन लोगों का घर पर ही टीबी का उपचार चल रहा था।
उन्होंने कहा कि चार किलोमीटर पैदल चलना पड़ा रात को। रात को पेशेंट फिर रोड तक लाए, रोड से shillai उनको भेजा, shillai डॉक्टर ने उनको देखते ही पहले कहा कि यहाँ से रेफर कर दिया nahan के लिए।
सिलाई से पहुँचा के लिए पहुँचा।
shillai से पांवटा के लिए करो, पांवटा से nahan के लिए कर दिया। तो जितने भी हॉस्पिटल है, रनाट shillai से लेकर सारे रेफरल है, इससे आगे रेफर करते हो रेफर करते हुए उससे पहले रोनाट भी बीच में आता था, रोनाट हम भूल गए थे। इतना लंबा चौड़ा विकास कि आदमी का दम टूट जाए, आदमी मर जाए, और उसके बाद ऐसे नहीं मरेगा ना, रास्ते में नहीं मरेगा तो हॉस्पिटल में ज़रूर पक्का मर जाएगा। के लोग जो घर पे है वो दवाई नहीं खा रहे हैं, वहाँ पर दवाई खा रहे हैं, दवाई तब खाएंगे जब देंगे उनको।
देंगे जब दवाई नहीं देंगे तो कहाँ से खाएगा?
जब दवाई देंगे तो खाएंगे कहाँ से बताएं। ये उनके पोते हैं तो ये पढ़े लिखे ने पता ही, मैंने पूछा कि आशा वर्कर कितनी बार आपके घर में आए, गांव के ही है वो, गए नहीं वहाँ पर, वो गए हैं तो जब से मीडिया में इशू उठाए उसके बाद गए, उसके बाद कहा कि दवाई दो इनको, बाकी चीज़ें दो। चलो ठीक है, वो अगर वो इस कंडीशन में भी है कि वो बहुत मानसिक रूप से भी बहुत अच्छे नहीं है, तो क्या सरकार की ड्यूटी है, सरकार का दायित्व नहीं बनता कि हम ऐसे लोगों को मरने के लिए छोड़ दें? सरकार किस लिए है फिर? सरकार की क्या जिम्मेवारी है? आशा वर्कर से लेकर तमाम सारी पोस्टें निकाली हुई, तमाम सारी चीज़ें निकाली हुई है। अब लोग आगे की एक बात कहेंगे कि नहीं डी साहब से मिले। अब डी साहब से क्यों मिले? मामला मेडिकल का है, डी साहब के यहाँ इंजेक्शन लगाने डी साहब थोड़ी नहीं वहाँ जाएंगे।
मामले को लेकर मुख्य चिकित्सा अधिकारी sirmour डॉक्टर अजय पाठक ने कहा कि सोशल मीडिया में एक ही परिवार के छह लोगों के टीबी से ग्रसित होने की खबरें चल रही है, जो सही नहीं है। उन्होंने कहा कि परिवार के सिर्फ दो सदस्य टीबी से ग्रसित हैं और विभाग लगातार उनकी निगरानी कर रहा है। उन्होंने कहा कि विभाग की टीम द्वारा बाकायदा पीड़ित परिवार के घर का भी दौरा किया गया था।
सोशल मीडिया में और मीडिया में कनाड़ी गांव में एक ही परिवार के छः लोगों के टीबी से ग्रस्त होने की न्यूज़ चल रही है। तो इस बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि जो हमारा एज़ पर आर रिकॉर्ड उस परिवार में दो लोग टीबी की बीमारी से ग्रसित हैं।
जैसे ही हमें ये पता लगा कि ऐसी news चली है कि छः लोग एक परिवार के टीबी से ग्रसित हैं, मेडिकल ऑफिसर से की नेतृत्व में एक टीम हमने उनके गांव में भेजी, वो उनके घर में गए। उनके घर में जाने के भी फ़ोटोज़ सोशल मीडिया में प्रसारित हो रहे हैं और उन्होंने जाके पूरी स्थिति का जायज़ा लिया, पूरे परिवार के एग्ज़ामिनेशन किया और जिन लोगों को ज़रूरत थी उनके टेस्ट लिए। जो ये दो मरीज़ भी हैं, मैं इनका ये बताऊंगा कि सबसे पहले एक मरीज़ था टीबी का उस परिवार से। हम जब दवाई शुरू करते हैं किसी भी मरीज़ को तो हम उस मरीज़ के घर जाके उनके मरीज़ मरीज़ के बाकी परिवार के लोगों को भी एग्ज़ामिन करते हैं। जब हमने एग्ज़ामिन किया तो ये पाया कि उस परिवार का एक दूसरा व्यक्ति भी है जिसे टीबी के साइंस एंड सिम्टम्स हैं। उसके भी जांच की गई और और उसके बाकी परिवार के बाकी सदस्यों की भी जांच की गई, उनका मॉन्टोक्स टेस्ट किया गया और ये दो लोग टीबी से ग्रसित पाए गए जिन्हें दवाई शुरू कर दी गई है। इनमें से एक मरीज़ दवाई बीच में छोड़ देता है, उसके घर बार बार हमारा स्टाफ गया लेकिन फिर भी दवाई वो लगातार नहीं ले रहे हैं, डिफ़ॉल्टर हो गए हैं। मैं आपसे ये भी आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि जो कम्युनिटी है, कम्युनिटी को आगे आना पड़ेगा। ऐसे मरीज़ों को समझा बुझा के, कई बार हम हमारे समझाने से लोग नहीं समझते, लेकिन कम्युनिटी का जो असर है वो हमसे ज़्यादा होता है, ताकि वो समझाएं बुझाएं, लोग लगातार दवाई खाएं।